आगरा के बोदला स्थित सेक्टर एक में जीवन ज्योती पाक से ढोल नगारों, गनेश जी की जहांकियों संकलश यात्रा निकाली गई। श्रीमत भागवत कथा से पूर्व निकाली गई कलश यात्रा से पूरा वातावरन भक्ति में हो गया। श्रीमत भागवत कथा से पूर्व 151 कल्षों के साथ पीतांब परिधान पहने महिलाओं ने उत्साहव उमन के साथ कलश यात्रा में भाग लिया। कलश यात्रा का शुभारम भाजपा के ब्रच क्षेत्र को शाध्यक श्वीरेंद्र अग्रवाल ने भगवा धवज दिखा क कर किया। कलश यात्रा जिस मार्ग से निकली, बहा देखने वर स्वागत करने वालों की भीर उमर पड़ी। महिलाएं सिर पर कलश लिये मंगल गीत गाती हुई चल रही थी। नाच्टे गाते भक्नों संग कलश यात्रा कथा स्थल पर पहुंची। बगधी पर विराजमा की कथा और कथा सुनने के नियमों के वर्नन से वातावरन भत्ती में सराबोर हो गया। संयोध्रक विवेक अग्रवाल ने बताया कि दूसरे दिन भीश्मस्तुती, शुक्देव आगमन और हिर्ना कश्यक वदलीला का वर्नन किया जाएगा। जो कलेशात्र का वर्स्ता होती है, वो आज 255 कलेश द्वारा आज सभी माता वहना एकटी हो रही है। और हब्द कलेशात्र का शुवारम से बीरेंद गरवाल जी रच्छे कोशाते द्वारा किया जाएगा। और मैं सभी जो मेरी आवाज सुन ले हूँ, मैं सभी से आगर करता हूँ कि शे से बारत तक प्रभु रवान शिर्किष्णु राधरानी जी की गुर्गान किता सुने, अपने जीवन को धन्य बनाता है। श्रीवन भागवत कता का सुवारम कलस्यात्रा को प्रारम करके किया जाना है उसी कड़ी में, आज कलस्यात्रा निकाली गई थी। उनका भी में आवारी कि मुझे ऐसे पुर्ण काम करने के लिए जो मौका दिया है, मैं उसमें आज कलस्यात्रा की हरीज़नी दिकाता सुवारम किया है। और यहां साथ दिन की जो बागवत कता होने जा रही है, आज से लेके बारत तानी तक कता होगी। और आदर नी है, पूझ नी है, अपने माराज जी के स्री मुख से कता बोली जाएगी। और हम सब इस छित्रवासी और शेहर के लोग उनकी कता का सब बान करेंगे। और इस्वर की वक्ती का एक अलगी आनंद मिलेगा। ऐसा मेरा सबी से कहना है। और आप सब के स्री चुबाम में, तेरा बंदन, अबनन में कता का सब बान करें। और यहां प्रतिदन आकर एक वज़े से लेके चार-पांच वज़े की तक कता चलती है। उसको आप सब देखकर सुने।